हाय गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम देखने वाले हैं क्लास 12th biology का प्रोजेक्ट, जिसका नाम है collect the information about useful and important fungal organism. तो ये क्लास 12th के लिए भी है और 11th के लिए है। और आपका जो बायोलॉजी का हैंडबुक होता है उसके पीछे लास्ट में कुछ प्रोजेक्ट के टॉपिक दिए हैं, उसी में से प्रोजेक्ट नंबर जो 11 है, 11th number का टॉपिक वो है ये। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर सब बेसिक इन्फॉर्मेशन है, मैंने पिछले वीडियो में बताया कि कैसे लिखा जाता है ये सब। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हो, एक्नॉलेजमेंट वगैरह है, टेबल ऑफ कंटेंट। यहाँ से आपका मेन टॉपिक चालू होता है। सबसे पहले इंट्रोडक्शन आपको बताना है फंगी के बारे में कि फंगी क्या होता है और उनके बारे में थोड़ा बेसिक इन्फॉर्मेशन बताना है। और यहाँ पर नीड ऑफ प्रोजेक्ट, यानी कि आपका जो प्रोजेक्ट है उसका इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों आप ये प्रोजेक्ट बना रहे हो। उसके बाद डिस्क्रिप्शन ऑफ मेथड, यानी कि मेथोडोलॉजी यहाँ पर आपको लिखना है। तो आप वेबसाइट्स के बारे में लिख सकते हो कि मैंने इंटरनेट से रिसर्च किया है, और जो भी वेबसाइट वगैरह होगा वो सब लिख सकते हो। तो सबसे पहला हमारा यहाँ पर जो ऑर्गेनिज्म है वो है ब्रीवर ईस्ट, जिसका साइंटिफिक नेम होता है सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी। कॉमन नेम इसका है बेकर ईस्ट, जिसका यूज़ मेनली ब्रीविंग इंडस्ट्री जो होता है, अल्कोहल इंडस्ट्री एंड चीज़ वगैरह बनाने में, ब्रेड बनाने में होता है इसका यूज़। तो यहाँ पर इसका कुछ इंपॉर्टेंस देख सकते हो, बियर इंडस्ट्री में, अल्कोहल इंडस्ट्री में इसका यूज़ होता है। उसके बाद फूड इंडस्ट्री में यूज़ होता है। तो ये हो गया हमारा फर्स्ट फंगाई। उसके बाद सेकंड है बटन मशरूम, इसका कॉमन नेम है button mushroom and scientific name देख सकते हो एगारिकस बिसोपोरस एंड इसका क्लासिफिकेशन, टैक्सोनॉमिकल क्लासिफिकेशन और यहाँ पर इसका इम्पोर्टेंस यूजेस। तो ये सारा जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना, आपको ये पीडीएफ वहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद थर्ड हमारा यहाँ पर फंगाई है पेनिसिलियम क्राइसोजिनम। इसका सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देख सकते हो। इसका मेन यूज़ होता है जो पेनिसिलिन है उसको प्रोड्यूस करने में, पेनिसिलिन एंटीबायोटिक प्रोड्यूस करने में। उसके बाद फोर्थ हमारा यहाँ पर जो ऑर्गेनिज्म है वो है कॉमन पिन मोल्ड। इसका कॉमन नेम है म्यूकर म्यूसिडो एंड साइंटिफिक नेम है म्यूकर म्यूसिडो लीन एंड इसका क्लासिफिकेशन वगैरह देख सकते हो और यहाँ पर इसका बेसिक यूज़ क्या है वो देख सकते हो। उसके बाद हमारा जो पांचवा फंगाई है वो है एस्परजिलस नाइजर एंड इसका साइंटिफिक नेम है एस्परजिलस नाइजर। इसका क्लासिफिकेशन यहाँ पर इतना देख सकते हो और इसका यूजेस क्या है वो आप देख सकते हो।
एंड एट लास्ट यहाँ पर हमारा एक छठवां एक फंगाई है जिसका नाम है अर्गोट और साइंटिफिक नेम सकते हो क्लेविसेप्स परप्यूरिया और इसका क्लासिफिकेशन और यहाँ पर इसके यूजेस क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो अर्गोट जो है एक बहुत ही important आपका फंगाई है जिससे बहुत सारे मेडिसिन्स मिलते हैं, बहुत सारे एल्कलॉइड्स मिलते हैं। और यहाँ पर इसका यूसेज देख सकते हो, मेडिसिनल यूसेज, इसके जो अल्कलॉइड हैं जैसे कि अर्गोटामाइन, अर्गोमेट्रिन, इसका यूज़ मेडिसिन्स में होता है। और इससे बहुत सारे हेलुसिनोजेंस जैसे कि L S D, lysergic acid, diethylamides वो भी मिलते हैं जो कि हेलुसिनेशन में यूज़ होते हैं। तो उसके बाद और भी कुछ इसका यूज़ यहाँ पर देख सकते हो। तो ये था आपका ऑर्गेनिज्म अर्गो अर्गोट। तो हमने टोटल सिक्स माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर फंगी बोलो वो देखें, इसमें से जो जो आपको लिखने हैं वो आप लिख सकते हो। एंड यहाँ पर इसका कंक्लूजन, तो कंक्लूजन में आपको बताना होता है कि आपका प्रोजेक्ट ओवरऑल क्या कहता है। तो हमारा जो प्रोजेक्ट है उसका कंक्लूजन देख सकते हो कि जो ऑर्गेनिज्म होते हैं फंगी वो हमारे डेली लाइफ में ज़रूरी होते हैं और डेली लाइफ में जो भी यूजेस वगैरह हैं उसमें भी ये बहुत ही important है। यहाँ पर इसका कंक्लूजन देख सकते हो। एंड बिब्लियोग्राफी यहाँ पर है, सोर्सेस हैं। तो यही था आज का हमारा वीडियो। आज हमने देखा एक प्रोजेक्ट बायोलॉजी का। इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा। मिलते हैं अन्य किसी वीडियो में, तब तक के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो अपने डाउट पूछने के लिए। धन्यवाद।